और वहीं Himachal Congress महासचिव यशवंत छाजटा ने से हमारे संवाददाता सुनील परमार ने खास बातचीत की है और इस दौरान उन्होंने कहा कि इस बार Himachal में Congress की सरकार बनेगी।
Himachal प्रदेश में राजनीतिक महाकुंभ के लिए पूरी तरह से बिसात जो है वो बिछा दी गई है और वहीं यदि बात की जाए प्रचार प्रसार की तो निरंतर जो है वो दिन प्रतिदिन प्रचार जो है वो सभी राजनीतिक दलों का बढ़ रहा है। और जिस तरह से बीते कल आखिरी दिन था नामांकन भरने का, तो अब कहीं ना कहीं स्क्रूटनी के बाद जो है वो नाम वापस लेने की तिथि जो है उनतीस तारीख घोषित की गई है। छाजटा जी, बहुत बहुत स्वागत आपका MH One में।
धन्यवाद।
जानना चाहेंगे जिस तरह से समय बहुत कम रह गया है और अब प्रचार के लिए भी जो है वो स्टार प्रचारकों के Himachal आगमन का समय शुरू हो चुका है, तो क्या जो है शेड्यूल रहेगा, किस तरह से जो है वो प्रचार प्रसार को Congress जो है वो जन जन तक आगे पहुंचाएगी, किस तरह से बढ़ाएगी?
देखिए, जिस तरह आपने देखा है कि नामांकन जो है सभी हो चुके हैं। अब स्क्रूटनी और नाम वापसी की जो तिथि है वो उनतीस तारीख लास्ट है। तो Congress पार्टी ने अपने प्रचार जो है वो सोलन से शुरू कर दिया था। आपने देखा होगा श्रीमती प्रियंका गांधी जी का सोलन से जो आगाज़ हुआ है, उसी के मद्देनज़र जो है उनकी चार, चार दिन जो है Himachal प्रोग्राम, हिमाचल प्रदेश में जो है उनके प्रोग्राम रखे गए हैं। इकतीस तारीख को वो सुबह कुल्लू में रैली, रोड शो करेगी और शाम को जो है मंडी में उनके रैली का आयोजन किया गया है। और उसी तरह तीन तारीख को नगरोटा कांगड़ा में जो है सुबह जो है रोड शो होगा और शाम को चंबा में जो है रैली की जाएगी। और सात तारीख को हमीरपुर में जो है सुबह रोड शो किया जाएगा और शाम को जो है ऊना में रैली का आयोजन किया गया है। और दस तारीख को शिमला में सुबह रोड शो होगा और शाम को सिरमौर के नाहन में जो है रैली का आयोजन किया गया है। और उसी तरह हमारे जो स्टार प्रचारक और भी जो दिल्ली से बड़े नेता हैं और जो हमारे हिमाचल प्रदेश के सीनियर लीडर्स हैं, उनका जहाँ जहाँ पे जिस आदमी का प्रभाव है, ये हमारे नेतृत्व जो है उसके ऊपर मंथन कर रहा है कि कहाँ पे जो है किस आदमी को बुलाना है। वो दो चार दिन में सारा फाइनलाइज हो जाएगा और हमारे दिल्ली से जो हमारे स्टार प्रचारक है वो भी Himachal आएंगे और Congress पार्टी के लिए जो है प्रचार करेंगे।
प्रदेश जो प्रभारी हैं वो भी आज शिमला पहुंच रहे हैं, तो क्या लगता है कहीं ना कहीं डैमेज कंट्रोल के लिए उन्हें उनकी ड्यूटी जो है वो यहाँ लगाई जाएगी और तमाम जो है गतिविधियां पार्टी की वो देखेंगे, या फिर किस तरह से डैमेज कंट्रोल Congress करेगी, क्योंकि छः से सात जो है वो बागी Congress के लिए इंडिपेंडेंट खड़े हुए हैं, तो कितना बड़ा डैमेज कंट्रोल कर पाएगी Congress?
देखिए, जहाँ तक हमारे प्रभारी हैं शुक्ला जी, वो आज शिमला आ रहे हैं और उसके बाद उनका Himachal में ही जो है अगले दस बारह दिन रहने का प्रोग्राम है। वो पूरी नज़र रख रहे हैं पूरे इलेक्शंस के ऊपर कि किस तरीके का कहाँ पे क्या कार्य चल रहा है और हर कंस्टिट्यूएंसी में हमारे दिल्ली से ऑब्जर्वर्स भी लगाए गए हैं।
और हमारे अनीस अहमद जी जो है दिल्ली से, उनको भी यहाँ पे डिप्यूट किया गया है। जहाँ जहाँ पे हमारे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स Congress पार्टी से संबंध रखने वाले लोग जो है, जिन्होंने नामांकन पत्र भरा है, उनसे ये लोग बातचीत करेंगे। और हमारे स्टेट की जो लीडरशिप है, हमारी अध्यक्षा हैं, हमारे प्रचार समिति के अध्यक्ष हैं, सुक्खू जी हैं, सीएलपी लीडर हैं, मुकेश अग्निहोत्री जी हैं, वो सब लोग जो है उनसे मंथन चल रहा है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि उनतीस तारीख को जो है सब लोग जो है अपना नाम वापस लेंगे और Congress पार्टी के कैंडिडेट के समर्थन में जो है काम करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद यशवंत जी। तो ये थी यशवंत सिंह छाजटा जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि इस बार जो है वो सूरज किसी और दूसरी ओर से ही निकलेगा, क्योंकि जिस तरह से जनता ने मन बना लिया है Congress की वापसी को लेकर, अब चाहे भाजपा जितना मर्जी जो है वो राग अलापती रहे कि इस बार भाजपा की सरकार फिर से बनेगी, यानी कि रिवाज और रियायत तोड़ने में भाजपा कामयाब रहेगी। लेकिन इन्होंने साफ तौर पे कहा है कि जनता के मन के आगे किसी की नहीं चलती और इस बार जो है वो रिवाज और रियायत नहीं बदलेगी बल्कि सरकार बदली जाएगी। लेकिन आखिरी फैसला तो ये जनता ने तय करना है कि किसकी सरकार बनेगी और कौन Himachal का ताज बनेगा। मैं अपने सहयोगी पुष्पेंद्र चौधरी के साथ Sunil Parmar, M H N prime, Shimla.